हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। मित्रों, उनहत्तर हज़ार भर्ती छब्बीस सितंबर की पूरी कोर्ट अपडेट, पूरे दिन भर का हाल इस एक वीडियो में आपको पूरा सार समझ में आ जाएगा। आज जो तूफान, आज जो आंधी आई है चंद्रा सर की कोर्ट रूम में एजी महोदय के सबमिशन के बाद, वो काबिल तारीफ़, देखने लायक और सुनने लायक थी ये आंधी। तो आज इस वीडियो में पूरा कवर करेंगे। आज सवा दो बजे से सवा चार बजे, यानी पूरे दो घंटे के लगभग जो पैरवी हुई और जो चंद्रा सर ने जो एक एक पॉइंट को और हर एक अभ्यर्थी के मन की बात, तीन साढ़े तीन लाख अभ्यर्थियों के मन की बात, एक एक बात जो एजी साहब ने स्पष्ट की थी, उसके बाद जो बची हुई बातें थी वो पूरा चंद्रा सर ने सबमिशन करने तक कंप्लीट कर दिया है। तो एजी सर के बाद चंद्रा सर की आंधी आई है मुद्दा है पासिंग मार्क्स में, और जो मित्र अभी तक पूरी अपडेट नहीं समझ पाए हैं इस एक वीडियो से वो पूरे दिन भर का हाल समझ सकते हैं। तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करिएगा ताकि हर एक व्यक्ति के पास जाए और हमारी मेहनत सफल हो जाए। एकजुट रहिए, पुनः बता दूं सकारात्मक रहिए, आप सभी का चयन सुनिश्चित है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पूरे दिन भर का हाल बताने के लिए पोस्ट ही काफ़ी है। आज की सुनवाई उनहत्तर हज़ार भर्ती में मोस्ट सीनियर कालिया सर की बहस के लिए कुछ कंपाइलेशन तैयार हो रहा था, जैसा मैंने आप लोगों को बहुत पहले, और ये सारे वीडियोस आप एक एक वीडियोस देखेंगे तो इस वीडियो में सारे वीडियोस का सार निकल कर आपके आ जाएगा। और उसके बारे में मैंने आप लोगों को अपडेट दे दी थी लंच के बीच में कि कंपाइलेशन आपका तैयार हो रहा है, उसके बाद आपकी सुनवाई प्रारंभ हो जाएगी सवा दो बजे से। तो चंद्रा सर बहस के लिए पूरा शुरू थे, मुद्दा कटाव की सुनवाई प्रारंभ हो गई थी सवा दो बजे के लगभग से, और चंद्रा सर अपना शेष सबमिशन पूरा कर रहे हैं। चंद्रा सर वेटेज के ऊपर यानी भारांक के ऊपर सबसे पहले और सबसे गहरा घात इन्होंने किया। अभी तक हम, मैं व्यक्तिगत बता रहा हूँ Rai Educational से, मैं व्यक्तिगत इस भारांक मुद्दे को हमेशा से बोलता आया था और आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि जो सबसे महत्वपूर्ण बिंदु उठाया गया है वो भारांक उठाया गया है। हालांकि ये टैग्ड मैटर पे बात करने के लिए मना किया था, लेकिन जिस बारीकी से और जिस चतुराई से, जिस रणनीति से, चाणक्य नीति जो बोलते हैं ना, उस उस नीतियों से इन्होंने भारांक को सबसे सबके समक्ष स्पष्ट किया है, जो अभी तक पूरा धूमिल था। हर एक न्यूज़ चैनल पर हर जगह सुनवाई में ये बस पच्चीस प्रतिशत को बस पच्चीस अंक मान लेते थे लोग। तो मैंने यहाँ पे कहना प्रारंभ किया, अभी इसने इस चैनल से आप सभी जुड़े होंगे बहुत पहले से, आप सभी जानते होंगे। मैंने बोला था कि हमेशा तिरसठ अंक बोला करिए, हमेशा तिरसठ अंक, जिसका आज फ़ायदा आप लोगों को देखने को मिला है इस आज की कोर्ट अपडेट में। तो इन्होंने स्टार्ट की अपनी बात चंद्रा सर ने साढ़े बासठ अंक का भारांक इनको दिया जा रहा है। भारांक की पूरी हकीकत हकीकत चंद्रा सर ने बताई और जज साहब इसको पूरे ध्यान से सुने। लेकिन आज की बात अगर मैं बता दूं, चंद्रा सर ने जो जो पॉइंट रखा है, दोनों वकील इनके सारे पॉइंट से, इनके सारे कोर्ट ऑर्डर के एक एक चीज़ें, एक एक पिन पॉइंटेड आंसर से स्पष्ट दिखे, पूरा कोर्ट रूम पूरा सहमत दिखा था इनके एक एक सबमिशन से। इन्होंने आनंद कुमार का ऑर्डर बहस, उस पर बहस की चंद्रा सर ने और पूरा एक एक पॉइंट स्पष्ट किया। सरकार 25 अंक, 25% अंक मतलब ए टी आर एग्ज़ाम जो आपका रहता है, असिस्टेंट टीचर रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम का साढ़े बासठ अंक पहले जो दिया गया है, न्यूनतम अंक से समझौता फिर किस आधार पर सबको, ये तो सबके लिए समान होता है, तो इस पर किस आधार पर आप न्यूनतम अंक से समझौता करेंगे जब आपको पहले से ही ये, और मॉर्निंग में मैंने इसी पे बातचीत की थी कि सब लोग जीरो जीरो पर हैं और इनको तिरसठ अंक का भारांक जो दिया जा रहा है, तो ये तो पहले से ही, पहले से ही हाई कैटेगरी में, उम्र की अलग से छूट है जिस पे आज एक एक पॉइंट पर भी इन्होंने चंद्रा सर ने स्पष्ट किया है। तो ये पूरा आपको इसी वीडियो में समझ में आ जाएगा, ध्यान से सुनिएगा। तिरसठ अंक भारांक, उम्र में छूट होने के बावजूद ये किस आधार पर मांग कर, कर रहे हैं कि न्यूनतम कटऑफ के साथ समझौता किया जाए, ये चंद्रा सर ने बोला। और जैसा मैंने ये भी बोला था आप लोगों से कि अगर एजी सर की बातों को आज मॉर्निंग की वीडियो अगर आप देखेंगे पुनः पलट के चैनल पर, तो आपको एक एक पॉइंट जो आज हुई है वो आज एक एक पॉइंट आपको मिल जाएगी मॉर्निंग में ही। तो ये आपको देखने को मिली थी कि मैंने ये बोला था कि एजी सर की एक एक बात को फिर से पिन पॉइंटेड किया जाए कि अगर कोई भी बात आपके कोर्ट ऑर्डर में मेंशन करना आपके जज साहब महोदय भूल भी जाते हैं तो आज पुनः एक बार दोहरा दिया जाए। और वैसा ही चंद्रा सर ने बहुत स्पष्ट तरीके से अपनी रणनीति के तहत एक एक चीज़ बताया और अड़सठ हज़ार उनहत्तर हज़ार में क्या डिफरेंस है उस अंतर को भी समझाया। आनंद कुमार के बिंदु को बताते हुए उन्होंने स्पष्ट किया। इन्होंने स्पष्ट किया कि S M are violating the apex court order by challenging out of the cut off decrease as in a Supreme Court. तो ये भी इन्होंने इंग्लिश में पूरा स्पष्ट किया कि S M are violating the apex order, apex का अपेक्स कोर्ट का जो ऑर्डर है वो एस एम शिक्षा मित्र उसको वायलेट कर रहे हैं बाय चैलेंजिंग, किसके द्वारा चैलेंज कर रहे हैं जो आपके न्यूनतम रिलैक्सेशन जो मांग रहे हैं इसके आ, आपके कोर्ट ऑर्डर में, they have got relaxation of weightage on only. A T R E दो हज़ार अट्ठारह और ए टी आर ई यानी असिस्टेंट टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम 2018-2019 में क्या क्या अंतर, इस पर भी उन्होंने स्पष्ट तरीके से अपनी बात रखी। और एस सी के ऑर्डर पर इन्होंने तीखी टिप्पणी करते हुए कहा कि एस सी के ऑर्डर के अनुसार शिक्षा मित्रों को भर्ती के सभी पात्रता पूरी करनी है, ये स्पष्ट इन्होंने किया। और इसको आपके विपक्ष के जो उपेंद्र नाथ मिश्र हैं इसको पॉइंट को नोटेड, क्योंकि अब इनके बाद इन्हीं का, इन विपक्षियों का ही नंबर आएगा। तो अभी बता दूं आज की सुनवाई और एजी सर का जो सबमिशन हुआ है, चंद्रा सर का सबमिशन और एजी सर का सबमिशन, कहीं ना कहीं फुल हंड्रेड या टू हंड्रेड परसेंट ये श्योरिटी देता है कि योग्य अभ्यर्थियों का ही भला होने वाला है इस भर्ती प्रक्रिया में अभी तक।
अब इतनी तीखी और इतनी तेज़ तर्रार आपके आर्गुमेंट को देखते हुए विपक्ष भी इसमें भौंकला गया था। विपक्ष के आपके वकील हैं भदौरिया साहब, वो कई बार उठने की कोशिश कर रहे थे, जिस पर जज साहब ने उनको टोका और बैठने का भी आदेश दिया था उसमें। तो इसमें आपके एक मस्ती भरे लहजे में आपके चंद्रा सर ने भी बोला था कि जो कुछ नहीं समझ में आता वो हमसे पूछते भी रहा करिए। मैंने यहाँ पे पूरा दबाव, पूरा प्रेशर देखने को मिला विपक्ष पर भी, और पूरा कोर्ट रूम चंद्रा सर का गुणगान करने से थका नहीं। जज महोदय भी उनकी तरफ पूरा स्पष्टीकरण नज़रों से देखते हुए मिलते गए, हर एक पक्ष में, हर एक पॉइंट पर। इसमें इरशाद, देखिए इरशाद अली वो जज हैं जो हर एक पॉइंट को अच्छे से कंक्लूड करवाना चाहते हैं, हर चीज़ों को एकदम स्पष्ट तरीके से पूरे कोर्ट रूम को समझाना चाहते हैं। तो इन्होंने इस बीच बीच पर प्रश्न इन्होंने पूछे इरशाद अली ने कि विज्ञापन को छोड़िए, विज्ञापन के बारे में आपने बहुत बोल लिया, अब नियमावली पर बात करिए जिसकी पर वजह से परीक्षा हुई है। तो आपके चंद्रा सर ने इस पर भी बहुत स्पष्ट तरीके से बोला कि नियमावली की अगर मैं बात करूं, क्वालिटी एजुकेशन, उसमें पूरा अच्छे से स्पष्ट किया इन्होंने। और इन्होंने ये भी यहाँ तक भी कह दिया कि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ वेटेड देने को बोला था, यह नहीं कि भर्ती एक तरफा हो, ये भी बोल दिया था यहाँ पे स्पष्ट तरीके से। यानी पूरे आक्रामक तरीके से एक एक पॉइंट को पिन पॉइंटेड जो स्पष्ट करे एक एक चीज़ें, और आज वही हुआ है। जो सिंगल बेंच के आपकी सुनवाई में, पैरवी में जो चीज़ देखने को नहीं मिली है, कहीं ना कहीं धूमिल आपकी अब वो चीज़ रही हैं, सुनवाइयाँ हुई हैं, आर्गूमेंट्स हुए हैं, वो कहीं ना कहीं आज डबल बेंच के ऑर्डर में और परसों के डबल बेंच के जो सुनवाई हुई थी, आर्गूमेंट्स हुई थी एजी महोदय का, उसमें सारी चीज़ें स्पष्ट हुई, हर एक अभ्यर्थी के मन की बात रखी गई है। तो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के बारे में अच्छे से स्पष्ट किया। फिर उसके बाद नियमावली पर जब आपके इरशाद अली साहब ने बोला कि नियमावली को भी स्पष्ट करिए जिस पर ये भर्ती हुई है, तो उस पर इस आपके चंद्रा जी ने एकदम स्पष्ट तरीके से कहा कि सरकार को time to time passing mark decide करने का अधिकार है और असिस्टेंट टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम पर सिर्फ राज्य सरकार का अधिकार है। और इसको लेकर फिर आगे बात की तो इसमें सिंगल बेंच के ऑर्डर को भी इन्होंने स्पष्ट किया बहुत अच्छे तरीके से। डी ट्रिपल एस बी जो Delhi board subordinate selection board है और आपको उसका जो एम सी डी होता है, एम सी डी की भर्तियाँ होती हैं, उन सभी के सिंगल बेंच के ऑर्डर को सारा चीज़ स्पष्ट किया। इस पर आपके इरशाद अली साहब ने भी इस पर बोला कि जब 40-45 कट ऑफ था तो उसको 60-65 क्यों किया गया। इसका मतलब है कि आपके जज साहब भी पूरी तरीके से भ्रमित हैं, उनको ये पता नहीं किसने बता दिया, इतना भ्रमित कर दिया कि 40-45 था कहाँ, ये सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह है। तो इसी को स्पष्ट किया है चंद्रा सर ने। इसको भी एकदम मतलब जो जो अगर प्रश्न चिन्ह बन सकते हैं सारे प्रश्न चिन्हों का हल दे दिया है आज चंद्रा सर ने अपने आर्गुमेंट के जरिए।
चंद्रा सर ने स्पष्ट तरीके से इस पर भी कटाक्ष करते हुए कहा कि जब कोई पासिंग मार्क्स था ही नहीं तो पासिंग मार्क्स तो लगाया ही जाएगा ना, साठ पैंसठ सरकार ने लगाया उसको। अब बात आ रही चालीस पर, तो इन्होंने दोनों अंतर किया, आर आपके ए आर टी ई दो हज़ार अट्ठारह यानी अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार भर्ती में जो जो बेसिक बेसिक डिफरेंस हैं एक एक बिंदु को स्पष्ट किया और बताया कि ये दोनों एग्जामिनेशन आपस में ही मेल नहीं खाते। इसको लेकर कई ऑर्डर भी उन्होंने स्पष्ट किए, जिसको एजी सार साहब ने शायद उसमें कुछ स्पष्टीकरण नहीं कर पाए थे। आज इन्होंने पूरा इसको अच्छे तरीके से कंबाइन करके बांध दिया उस ऑर्डर को, और जिस पर पूरे जज महोदय आपके सहमत इस पर भी दिखे। तो आज का ये जो स्पष्टीकरण है और आज आज जो चंद्रा सर ने बहस की है इस पर, कहीं ना कहीं वो काबिल तारीफ़ है और कहीं ना कहीं आपके एकजुटता की निशानी है, जो आप लोग एकजुट होकर सारे ऑर्डर्स, मैं सभी को बोलना चाहूँगा जितने भी मित्र हैं, जितने भी लीगल टीम के सदस्य हैं, जितने भी लीगल टीम को सपोर्ट करने वाले अभ्यर्थी हैं, पूरे प्रदेश के अभ्यर्थी हैं, सबकी एकजुटता का आज कहीं ना कहीं परिणाम फल सबको मिला है। जितने लोगों ने, कोई भी हो, एक एक व्यक्ति जो आके कमेंट सेक्शन में कमेंट करता था, उसकी बात मैं सारे वीडियोस के थ्रू यहाँ पे बताता था कि इनके द्वारा ये कहा गया, बहुत अच्छी बात ये हो सकती है, वो सारी चीज़ें देखने को मिली हैं और वो आपकी एकजुटता वीडियो आपने जितने ज़्यादा शेयर किए हैं उसकी वजह से ये सारी चीज़ें हुई हैं आज। तो बहुत बहुत बधाई आप सभी को। और कल की डेट लगी, कल सवा दो बजे से आज आपके चंद्रा सर का सबमिशन पूरा कंप्लीट हो चुका है और बहुत अच्छा कंप्लीट हुआ। मैं कहूँगा कि एजी सर का स्क्वायर तरीके से आज जो रणनीति अपनाई है वो बहुत काबिल तारीफ़ रही है। तो कल कालिया सर हो सकता है कि आपके कालिया सर का सबमिशन बाकी है, फिर उसके बाद माथुर सर हैं, फिर उसके बाद आपके अनिल तिवारी सर हैं, उसके बाद फिर आपके विपक्ष की बारी है। तो अभी मैं कहूँगा कि अति उत्साहित वाली कैटेगरी मत आई, क्योंकि आप एक शिक्षक होने वाले हैं, तो एक धैर्य धारण करके रखिए, अपनी खुशी बिल्कुल मनाइए। ये मैं नहीं कर रहा हूँ, सकारात्मक बिल्कुल रहिए, निगेटिव होने की ज़रूरत नहीं है। और कोई भी अभी ढेर सारे ऑडियो वायरल होते हुए आपको नज़र आएंगे, बहुत ढेर सारे पोस्ट आपको नज़र आएंगे देखते हुए, तो उन सारे पोस्टों को नज़रअंदाज करना है, आगे शेयर नहीं करना है उन सारे पोस्टों को, उन सारे ऑडियोज़ को, और अपनी खुशी अपने परिवार वालों के साथ भेंट करिए, उनसे मनाइए, वो भी आपकी हर एक खुशी हर एक गम में आपके साथ है, तो उनके साथ भी सकारात्मकता का व्यवहार करिए उनके, और बताइए कि आज ये चीज़ें हुई है, वो भी खुश रहेंगे और आपको दुआएं मिलेंगी। और मैं बस ये वीडियोस बनाता हूँ, आज अपने अंतर्मन की बात हमेशा बोलता आया हूँ, बोल भी बोलूँगा कि आपके परिवार वालों की दुआ और आपकी खुशी की दुआ जो निकलती है, जो हृदय से निकलेगी, आपकी आत्मा से निकलेगी, वो अगर मुझे मिलती है तो मेरा वीडियो बनाना सफल रहेगा। बस इसी के साथ खुश रहिए, आगे बढ़िए, धन्यवाद।